बहुत ही आराम से तथ्य बताते हुए वो बोले, सद्गुरु लगभग सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा पोर्नोग्राफी है। तो पिछले दस सालों में हम एक अभ्यास चला रहे हैं। अगर आप कुछ अश्लील भी देख रहे हों, तब भी सद्गुरु सामने आ जाएँगे। इनर इंजीनियरिंग। हमारे पास संवाद के जो भी माध्यम हैं, उनका इस्तेमाल इंसानों को रूपांतरित करने के लिए ज़रूर किया जाना चाहिए। देखिए, सिनेमा का मतलब है आप बड़े पर्दे के बारे में सोच रहे हैं। ऐसा नहीं है कि वो एक संभावना नहीं है, पर प्रश्न ये है कि उसे जाकर देखेगा कौन? उसे व्यावसायिक रूप से सफल भी होना चाहिए। व्यावसायिक सफलता मतलब लोगों ने उसे देखा, ठीक है? एक बार ऐसा हुआ, ये नौ दस साल पुरानी बात है। मैं अमेरिका में था और एक व्यक्ति से बात कर रहा था जो एक विशेषज्ञ हैं इंटरनेट वगैरह के। मैं खुद कभी इंटरनेट पर जाकर कुछ सर्च नहीं करता, मेरे पास उन चीज़ों के लिए समय नहीं होता। तो मैंने उनसे पूछा, लोग क्या देखते हैं? हर कोई अपनी स्क्रीन की ओर देख रहा है, वो क्या देखते हैं? बहुत आराम से, बहुत ही आराम से तथ्य बताते हुए वो बोले, सद्गुरु लगभग सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा अश्लील चीज़ें। मैंने कहा, क्या? वो बोले, हाँ। मैंने कहा, मैं इस बकवास में विश्वास नहीं करना चाहता। सत्तर प्रतिशत अश्लील है, यह असंभव है। फिर मैंने कुछ और लोगों से पूछा, वो सभी बोले, हाँ, लगभग उतना ही है, शायद पैंसठ या सत्तर होगा। और वो इसका इस्तेमाल और किन चीज़ों के लिए कर रहे हैं? कई अन्य चीज़ें हैं, ड्रग्स बेचने के लिए, हथियार बेचने के लिए, पर जिस चीज़ ने मेरे अंदर सबसे ज़्यादा घृणा पैदा की, वो ये थी कि इंटरनेट पर हर साल पंद्रह साल से कम उम्र के सोलह लाख बच्चे बेचे जाते हैं। जब हम अपने बच्चों को बेचने लगे तो मनुष्यों के रूप में हम सबसे निचले स्तर पर गिर चुके हैं। इससे ज़्यादा नीचे नहीं गिरा जा सकता। हम्म? जब हम अपने बच्चों को हर तरह की गुलामी में इस्तेमाल के लिए बेचने लगे तो इसका मतलब है हम नीचता की हद तक पहुँच गए हैं। इससे नीचे नहीं गिर सकते, है ना? तब मैंने तय किया कि मैं इंटरनेट पर जाऊँगा। तो पिछले दस सालों में हमने ये अभियान चलाया है। आप में से कई लोग जो ऊंचाई पर बैठे हैं, आपने ये झेला होगा कि अगर आप कुछ अश्लील भी देख रहे हों तब भी सद्गुरु सामने आ जाएँगे। इनर इंजीनियरिंग।
मैं ये थोड़े आनंद से कह रहा हूँ, क्योंकि जब इतनी ज़बरदस्त तकनीक हमारे लिए उपलब्ध है तो क्या हमें ये करना चाहिए? देखिए, इस धरती पर कई महान प्राणी आए हैं, लेकिन जब वो आए और उन्होंने कुछ कहा तो मुश्किल से दस लोगों ने सुना। उन दस लोगों ने उसे हर तरह के रूप दे दिए। आज पहली बार आप यहाँ बैठ सकते हैं और पूरी दुनिया से बात कर सकते हैं। जब हमारे हाथ में ऐसा साधन है, अगर हम मानवता को अभी रूपांतरित नहीं करते तो इसका मतलब है हमारा ऐसा कोई इरादा ही नहीं है, है ना? तो आपका सवाल बिल्कुल जायज़ है। लेकिन क्या हमारे नेचुरल स्टार अध्यात्म पर एक फिल्म बनाएँगे?
బయోపిక్ సద్గురు. లాస్ట్ ఆఖరి సినిమాలో ఉన్న ఆఖరి షాట్లో ఆయన గెస్ట్ అపియరెన్స్ అలా పాస్ అవుతారు ఫ్రేమ్ ఓకేనా?
तो हमारे पास जो भी माध्यम है, ज़रूरी नहीं कि वो आध्यात्मिक प्रक्रिया हो। हमारे पास संवाद के जो भी माध्यम हैं, उनका इस्तेमाल इंसानों को रूपांतरित करने के लिए ज़रूर किया जाना चाहिए, क्योंकि इस धरती पर बस यही एक समस्या है, इंसान, और कोई समस्या नहीं है। हेलो? हाँ या ना? यही एकमात्र समस्या है। तो जब आज संवाद का इतना शक्तिशाली माध्यम मौजूद है, ऐसी तकनीक उपलब्ध है जिससे हर इंसान तक पहुँचा जा सकता है, चाहे वो दुनिया के किसी भी हिस्से में हो, जब ये संभावना मौजूद है तो मानवता को रूपांतरित करने का यही समय है।